देखो, मैंने अभी तक दो Second hand गाड़ियां ली हैं, वीडियोस भी बनाए कि आपको गाड़ी लेते वक्त इन चीज़ों का ध्यान रखना है, लेकिन I got to know what's the difference between theoretical knowledge and practical knowledge. जो नॉलेज मुझे गाड़ी लेने से पहले थी और जो नॉलेज मुझे हुई गाड़ी लेने के बाद, जमीन आसमान का फर्क है। तो मैं आपको रियलिटी चेक करवाने वाला हूँ second hand car dealers के बारे में। अगर आप डीलर से लेते हो, डीलर की मैं बात कर रहा हूँ, नॉन पर्सन से ले रहे हो तो अलग बात है। मैंने यूट्यूब वीडियो देख ली, मैंने लिस्ट बना ली, मैंने गूगल से टाप लिया, दस ऐसी चीजें जो आपको गाड़ी में चेक करनी है। मतलब मैं बता दूं कि आम आदमी क्या करता है वीडियोस देखने के बाद, दस चीजें नोट बना लिया, हाँ ये मुझे देखना है। लेकिन जब आप गाड़ी लेने जाते हो तो ऐसी चीजें आपको नहीं मिलेंगी। अगर आपको लगता है कि मैं इंटीरियर भी चेक कर लूँ, मैं एक्सटीरियर भी मुझे टिप टॉप चाहिए, मुझे यही कलर चाहिए, फर्स्ट ओनर चाहिए, मुझे एच आर छब्बीस ही चाहिए और फर्स्ट किलो मतलब फर्स्ट ओनर ड्रीवन चाहिए, इतने किलोमीटर ड्रीवन चाहिए, गाड़ी एकदम स्टीयरिंग सस्पेंशन सब एक टिप टॉप होना चाहिए, तो भैया वो गाड़ी आपको डीलर के पास नहीं, वो आपको मिलेगी शोरूम में जो ऑथराइज डीलर है उनके पास, ठीक है। ये आपको जो सारी संतुष्टि है ये नए डीलर के पास ही मिलेगी, नई गाड़ी के अंदर, पुरानी में नहीं मिलेगी। दस सोच के गए हो तो सात चीजें मिलेंगी, तीन के साथ कॉम्प्रोमाइज। पांच सोच के गए हो तो तीन मिलेंगी, दो के साथ कॉम्प्रोमाइज। वरना में चूना लगा, वैगनार में नहीं लगा, थोड़ा बहुत लगा, वो चूना नहीं कह सकते, वो चीजें मुझे पता थी कि ये नुकसान है। हाँ, एक चीज का नहीं पता था, वो मैं बताऊंगा। एक तो अगर आप इतनी पुरानी गाड़ी लेते हो तो सबसे पहले चीज बता देता हूँ, डीलर की गाड़ी और मीटर बैक ना मिले ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। वो मीटर बैक मिलेगी और कोई भी ऐसा तरीका नहीं है कि आपको पता लग जाए कि इस गाड़ी का मीटर बैक हुआ है कि नहीं हुआ है। एटलीस्ट भैया देखो, मैं वैगनार भी मैंने ली है, शोरूम में, मैं सर्विस सेंटर में मैं लेके गया मारुति में, उन्होंने तो मना कर दिया कि सर कोई तरीका नहीं है कि हम एक्चुअली इसका बता दें कि कितनी चली हुई है, और या फिर आपकी सर्विस रिकॉर्ड से आप देख सकते हो कितना चली है, लेकिन मीटर बैक हुआ है कि नहीं वो नहीं बता सकते। जरूरी नहीं आपके पास सर्विस हिस्ट्री में साठ हजार दिखा रही है तो गाड़ी साठ ही चली है, हो सकता है बाहर करवा के फिर साठ पे अंदर करवाई हो, ये भी हो सकता है। तो बहुत गोलमाल है। हाँ, इतना हो सकता है अगर कोई गाड़ी लाख किलोमीटर चली है तो वो उसको तीस हजार बैक करवा के नहीं दिखा सकते। लाख चली है सत्तर हजार दिखा देंगे, सत्तर हजार चली है पचास पैंतालीस पे दिखा देंगे, पचास चली है पच्चीस तीस हजार किलोमीटर पे दिखा देंगे, लेकिन गाड़ी मीटर बैक जरूर मिलेगी। आपने ये जो चीजें ऑनलाइन देखी हैं कि एक बार इसके पेडल देख लेना कितने घिसे हुए हैं, स्टीयरिंग देख लेना कितना मंजा हुआ है, गियर स्टिक देख लेना हिला के, तो ऐसा नहीं है, ये चीजें बहुत कम काम करती हैं। एक्चुअली होता क्या है, अगर कोई ड्राइवर बहुत अच्छी चला रहा है ना तो उसको चाहे आप सत्तर हजार किलोमीटर गाड़ी चलवा दो, उसकी गाड़ी एकदम टिंच कंडीशन मिलेगी। अगर वो सत्तर हजार चला के, चलो मैं अपना नाम ले लेता हूँ, ज्यादा तो क्या, मेरी साठ हजार चली है ब्रेजा, स्टीयरिंग व्हील पे एक परसेंट कोई स्क्रैच नहीं है, मेरे डेड पेडल और ये मेरे जो accelerator, ABC pedals, gear stick एकदम नई है। कल को अगर मैं अपनी गाड़ी को तीस हजार ड्रिवन दिखा के बेच दूंगा, एक बंदा बता दो कोई अगर कह दे जिसने मेरी वीडियोस नहीं देखी है, अननोन बंदा कोई भी अगर ऐसा बता दे कि हाँ इसकी गाड़ी साठ चली है, जो मांगोगे वो दाम मिलेगा। हालांकि बेच नहीं रहा हूँ, जस्ट एग्जाम्पल दे रहा हूँ। लेकिन ये ऐसे भी लोग होते हैं बीस हजार चला रखी है लेकिन उसमें भी स्टेयरिंग घिस देते हैं, हाथ में कड़ा पहन लिया, घड़ी पहन ली, वो स्टेयरिंग पे मार दिए। तो कहने का मतलब है आप शॉर्ट शॉर्ट गारंटी नहीं ले सकते कि ये गाड़ी इतने हजार किलोमीटर चली है, वो नहीं हो सकता है। ये चीज सोच के चलना कि मीटर बैक आपको गाड़ी मिलने वाली है, ठीक है, ये हो गया। दूसरी चीज, वैगनार जब लेके आए तो मैंने अपनी पूरी तसल्ली कर ली, मैंने गाड़ी एकदम बाहर अंदर से टायर वायर सब अच्छे से देख लिया, इंटीरियर बहुत बढ़िया, एक्सटीरियर बम्पर पेंटेड थे, वो तो चलो डीलर ने बताया था कि भैया दिल्ली की एनसीआर की गाड़ी और बम्पर पेंटेड ना मिले ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मेरा डीलर सही था, उसने बता दिया भैया बम्पर इसके पेंटेड है, हमने मड फ्लैप लगवाए, व्हील कवर लगवाए, ठीक, और आप कूलेंट जाके इसका चेंज करवा लेना और सर्विस करवा लेना। बहुत सही बात। हमने फ्लैट रोड पे गाड़ी भगा के देख ली, सो भगा के देख ली, ब्रेक मार के देख लिए, कोई दिक्कत नहीं थी। जैसे ही गाड़ी लेकर आए पेमेंट करके रेवाड़ी में घुसे, गड्ढे गड़ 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 इतनी बजी गाड़ी नीचे से, फिर लगा के इसके चिमटे बुश वुश जो है जा रखे हैं, नीचे से गाड़ी का काम होना जरूरी था। ये चीज नहीं पता था, तो एक चीज समझ के चल लो, अगर आपको ये लगता है कि आप ये छह चीजें जाके चेक करने वाले हो तो छह की छह आप चेक नहीं कर सकते। दिल्ली का कोई डीलर है, ऐसी जगह पे डीलर है, ट्रैफिक बहुत है, आप हर चीज चेक नहीं कर सकते। आप गाड़ी को सौ के स्पीड पे दिल्ली में भगाने का छोड़ ही दोगे, डीलर आपको चलाने देगा, पहली बात तो रास्ते ही नहीं है। दूसरी बात ट्रैफिक लाइट है, सिग्नल है बहुत ज्यादा, आप सौ पे तो भगा ही नहीं सकते। मुश्किल से डीलर आपको एक दो किलोमीटर गाड़ी चलाने देगा, तीन किलोमीटर, वरना जब मैंने ली मैंने सिर्फ मुश्किल से दो ढाई किलोमीटर चलाई थी, उसमें उसने झटके मारे नहीं, घर पे लाए तो गियर बॉक्स उसका ऑटोमेटिक था, झटके मारने लग गई। तो इन शॉर्ट अगर इस वाले पॉइंट को मैं छोटा करूं तो आप ये समझ सकते हो, अगर आपको ये सारा सोच के गए हो कि मैं ये चेक करूंगा, मैं ये भी चेक कर लूंगा गाड़ी का, नहीं कर सकते। एक ना एक कमी आपको घर पे आके पता लगेगी या रास्ते में पता लग जाएगी यार इस गाड़ी में तो ये भी दिक्कत है, ठीक है। तो मेंटल पीस तो Second hand गाड़ी में नहीं है। एक चीज और बता देता हूँ, अगर डीलर को जाकर ये कहते हो कि भैया गाड़ी में तो ये है, गाड़ी में वो है, ये कमी है, तो मतलब मैं बताता हूँ, जब मैं वरना ली तो मैं वहाँ करोल बाग में जो हनुमान जी की मूर्ति है वहाँ पे कोई डीलर था, मैं गाड़ी देख रहा, तो गाड़ी ऐसे ही खड़ी थी। मैं डीलर को बोला इसका मीटर बैक तो नहीं है? कह रहा भैया यही गाड़ी है जो आपके सामने खड़ी है, देख लो सूट करती है तो ले लो। उसका मतलब था डीलर आपको किसी बात की कोई क्लैरिफिकेशन नहीं देगा। जैसी गाड़ी, बा, बाकी डिपेंड्स डीलर टू डीलर, कोई आपको बातों से कन्विंस कर लेगा, कोई डायरेक्ट बोल देगा मुंह पे कि भैया ऐसी खड़ी है आपके सामने है। अगर ड्राइवर के सामने, मान लो डीलर के सामने आप ज्यादा कमियां निकालते हो कि इसमें तो ये दिक्कत है, इसमें तो वो दिक्कत है, और डीलर एक ही चीज कहेगा ये आपके सामने खड़ी, लेनी है तो ले लो, ऐसी है भैया, देखो जैसी है आपके सामने खड़ी है, तो डीलर आपकी ज्यादा नहीं सुनने वाला है। अगर आपको सूट करती है तो आप ले लो। एक्सटीरियर अच्छा मिल गया तो इंटीरियर नहीं मिलेगा, इंटीरियर अच्छा मिल गया तो फर्स्ट ओनर नहीं मिलेगी, फर्स्ट ओनर मिल गया तो वो बहुत ज़्यादा चली हुई मिलेगी, बहुत ज़्यादा चली हुई मिल गई तो वो आपको हरियाणा की नहीं मिलेगी, अगर हरियाणा की चाहिए फिर वो आपको दिल्ली की मिल रही है, सारी चीज़ें मिल रही हैं तो आपको प्राइस में नहीं फिट बैठ रही, सारी चीज़ें फिट बैठ गई तो मॉडल पुराना मिल रहा है। कहीं ना कहीं जाके एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। डीलर से आप बहसबाजी नहीं कर सकते, कितना ही कर लो वो काट के ही छोड़ेगा आपको, ठीक है। तो वहां पैसे की चपत आपको लगेगी, जरूर लगेगी।
मैं जहां तक कोशिश करूंगा, I think this would be my last second hand car. Mental peace नहीं रहती यार, मतलब पुरानी गाड़ी चला लेते वो फील नहीं आती। अभी तक मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं अपनी गाड़ी चला रहा हूँ, पता नहीं क्यों। मेरे नाम पे ट्रांसफर नहीं हुई अभी तक, या तो ये रीजन हो सकता है, लेकिन कल को ट्रांसफर हो जाए स्टिल वाइब्स नहीं आती यार कि इसको पहले किसी ने चलाया है। And this is not about cars, just kidding. तो ऐसा ही है, सुकून तो देखो नई गाड़ी में रहता है, भले ही महंगी होती है, खर्चा भी रहता है, सुकून पहली गाड़ी नई गाड़ी देती है। हाँ, एक चीज़ और मैं ये बता देता हूँ कि अगर नई गाड़ी लेते हो तो कम से कम तीन साल तक गाड़ी को देखने की ज़रूरत नहीं है, अगर ढंग की चलाते हो। पुरानी गाड़ी कितनी ही देख के ले लो, आते ही खर्चा उसमें एटलीस्ट पाँच से दस हज़ार का है। सर्विस तो मान लो तीन चार पाँच हज़ार की होती है, बाकी depends on the car which car you have bought. तो देखो भाई ये चीज़ है, मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं खींच रहा हूँ, कोई टिप्स नहीं दे रहा हूँ, रियलिटी चेक करा रहा हूँ कि या जाओगे तो कट के आओगे, कितना ही महंगा मान लो, मतलब कोई कितना ही बड़ा यूट्यूबर हो, कंटेंट क्रिएटर हो, कितनी सारी चीज़ें बता दी, कहीं ना कहीं से तो कट के आओगे। आपको सारी चीज़ें एक Second hand गाड़ी में नहीं मिलेंगी अपनी चॉइस की। ये मेरा एक्सपीरियंस है खुद का, मैंने दो गाड़ियाँ ली हैं, दोनों का एक्सपीरियंस सही नहीं रहा है। पहली का ख़राब था, वैगन आर का कुल मिला के बिल्कुल सही है। मुझे खाली मैंने बुश नीचे से जो है इसके चिमटे चेंज कराए, अभी गाड़ी ठीक है, सही चल रही है, मेरा काम निकाल देगी जिस चीज़ के लिए मैं लेकर आया हूँ। पर्सनल यूज़ में नहीं लेकर आया हूँ, पर्सनल यूज़ में तो मैं वैगन आर लेता ही नहीं, और सीएनजी के लिए तो मैंने अपने काम के लिए, ड्राइविंग क्लासेस देने के लिए। So this was all about this video. अगर Second hand गाड़ी लेने जा रहे हो, स्टिल अपना लिस्ट बना लो, चलो एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। हाँ, मेजर जो चीजें हैं उनमें मत कॉम्प्रोमाइज करो। अगर सोच लिया फर्स्ट ओनर लेनी है तो फर्स्ट ओनर लेनी है, अगर सोच लिया कम चली हुई लेनी है तो लेनी है, लेकिन उसका फिर वही कोई शॉर्ट शॉर्ट है नहीं कि आपको इतनी चली हुई मिलेगी। और सस्पेंशन क्या बताऊं, कैसे चेक करोगे अब नहीं बता सकता। सस्पेंशन चेक का एक तरीका मैं बता सकता हूँ, गाड़ी को थोड़ा सा चढ़ाई पे चढ़ा के टर्न काटते हुए और स्लोप पे चढ़ा के ब्रेक मार देना। अगर गाड़ी चूंच ब्रेक मारती आवाज आई है तो उसके सस्पेंशन गए हुए हैं। काफी बार गाड़ी खड़ी को ऐसे झुलाओगे झुकाओगे तो आवाज नहीं करेंगे, मोड़ पे चढ़ा के या उतार के टर्निंग के टाइम पे अगर ब्रेक मारते हो तो अगर रगड़ ऐसे खाती है कुछ चीज, आवाज आती है चूं चूं करके, तो उसके सस्पेंशन गए हुए हैं। Suspension, steering, AC compressor, major electronics, इनमें अगर दिक्कत है तो गाड़ी छोड़ दो। अदरवाइज किसी के वाइपर नहीं चल रहे हैं, खराब है, किसी का कोई बल्ब फ्यूज है, किसी के डिस्क पैड डलने हैं, तो इन कमियों के साथ गाड़ी को ले सकते हो, ठीक है। मैं आपको सब चीज बता रहा हूँ। So this was all about this video. Share your feedback about any second hand car that you have recently bought or purchased in the last year or last two three years. बता देना कैसा एक्सपीरियंस रहा और किन चीजों का लोगों को ध्यान रखना चाहिए अगर Second hand गाड़ी खरीदते हैं तो। स्टे ट्यून्ड, ड्राइविंग सीरीज आने वाली है एंड इस वीडियो के बारे में बताना आपका क्या ओपिनियन था। So do subscribe to the channel, do follow me on Instagram. Thank you so much.